पैंशन भोगी दिव्यांग जनों और सीनियर सिटिजन्स के लिए बड़ा अलान सामने आ रहा है जिसमें रेल मंतरी का राज्य सवा से बड़ा अलान आया है कि जो पैंशन भोगी दिव्यांग जनों और सीनियर सिटिजन्स हैं उनको रेलवे किराय में छूट के बारे में ज नहीं किया गया है इसी को लेकर राज्यसवा में सरकार से प्रशन पूछा गया तो क्या प्रशन पूछा गया और सरकार की तरफ से इसका क्या उत्तर मिला चलिए पूरी खबर को विस्तार से जान लेते हैं लेकिन उसे पहले अगर आप हमारे इस चैनल को पहली बार देख रह करेंगे कि क्या सरकार रेल गाडियों में पैंशन भूगियों व्रिश नागरिकों की यत्रा के लिए नए डिबी शुरू करने की योजना है ताकि उनकी यत्रा अधिक सुईधा जनक हो सके यदि हां तो तत समंदी ब्योरा क्या है और यदि नहीं तो इसके क्या कारण है इस पर रेल सुचना और परसारन मंत्रे शिरी अश्वनी वैशनव ने कहा कि भारतिया रेल पहले से ही सभी मेल एक्सप्रेस गाडियों में व्रिश नागरिकों और दिव्यांग जनों के लिए एक अलग कंपार्मेंट की सुईधा देता है इन डिबों में चौड़े परवेश उचाई पर वाश बेसिन और धरपन भी उपलब्ध होते हैं इसके साथ ही रेल मंत्रे ने कहा कि सभी वंदे भारत गाडियों में दोनों छोर पर ड्राइविंग सुवारी डिबो में दिव्यांग जनों और विरिश नागरिकों के लिए स्वैचालित पलग टाइप परवेश द्वार पार्किंग विल्चेर के लिए चिन्हित स्थान विल्चेर के संपूर्ण संचालन के लिए बड़ा शोचाले शेतर ब्रेल संकेत कम उचाई वाला वाश बेसिन उप्योक्त उचाई पर हैंड ड्रेल सहित पश्चमी शोचासन आधी जैसी सुविधाओं क अप्ठावधान होता है सीनियर सीटिजन को रेल्वे किरायब में रियायत की बात پर क्या बोलते हैं मंत्री आए जानते हैं आगे श्री एसकल्यान सुंद्रब ने सरकार से प्रशन पूचा कि सरकार ने वरिश नागरिकों की रियायतों को वापस क्यों लिया इसका क्या कारण है वरिश नागरिक रियायत कब से फिर से शुरू की जाएगी इसकी संभावे तिथी क्या है तत समंधी बियोरा क्या है इस पर रेल मंत्री ने कहा कि वरिश नागरिक रियायत करोना के कारण बंद कर दिया गया था अब इसको फिर से शुरू करने की कोई भी योजना सरकार के पास विचारा धिन नहीं है इसके साथ उन्होंने कहा कि भारतिय रेल वे समाज के सभी वर्गों को किफायती सिवाएं परदान करने का प्रियास करता है और 2022-23 में यात्री टिक टोप पर 56,953 करोड रुपे की सबसीडी दी गई यह रेल यात्रा करने वाले परतेक व्यक्ति को आस्तन 46 परसंट यानि की 40 परसंट रियाएत के बराबर है यह सबसीडी सभी यात्रियों के लिए जारी है इसके अलावा राइल मंतरी ने कहा कि इस सबसीडी राशी से पूरे अन्य रियायते कहीं श्रेणियों जैसे भी कलांग, वेक्तियों, दिव्यांग जनों की चार श्रेणियों, रोगियों की ग्यारा श्रेणियों और छातरों की आठ श्रेणियों के लिए जारी है उमीद है कि जल से दुबारा फिर से सीनियर सीटीजन्स के लिए रेलवे किराय में छूट लागई की जाए हम यही मानते हैं कि करनी भी चाहिए वरिशनागर को के लिए आपकी इस बारे में क्या राया है कमेंड बॉक्स में जरूर लिखें वीडियो को लाइक, शियर और चै